नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपने दोस्त Dr Rajiv के साथ हूँ जो मेरे रनिंग फ्रेंड हैं और आज हम बात कर रहे हैं कुछ रनिंग टॉपिक्स के बारे में। तो मैं Dr Rajiv से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ जो हमारे run fun run for fun group के अंदर दोस्त बहुत पूछते हैं कि एक हफ्ते के अंदर उन्होंने कितने किलोमीटर भागना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या उन किलोमीटर्स को किस तरह से भागना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो Dr Rajiv बताएंगे कुछ इस बारे में हमें।
देखिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि क्या होता है, जैसे हम स्पीड के बारे में ब्रैग करते हैं, उसी तरह हम ये भी ब्रैग करते हैं कि पिछले हफ्ते मैंने 20 किलोमीटर भागे, 50 किलोमीटर भागे, 70 भागे, 100 भागे, और हम ओलंपियंस को देखते हैं जो 150 किलोमीटर भी एक हफ्ते में भाग लेते हैं, जो हमारी कैपेसिटी से तो बहुत ज़्यादा है। और जो ओलंपियंस भी होते हैं, या अगर हम कपूची जी की भी बात करेंगे जो मैराथन रिकॉर्ड होल्डर हैं, वो भी एक स्ट्रैटेजी के साथ भागते हैं। स्ट्रैटेजी में तीन इंपॉर्टेंट रन आते हैं, एक इंटरवल ट्रेनिंग रन, एक एरोबिक रन और एक Long Run. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप 50 किलोमीटर की बजाय चाहे 40 किलोमीटर भाग लीजिए, लेकिन अगर आप इन तीन तरह से नहीं भागेंगे तो आपको उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, बल्कि हो सकता है आपको कुछ नुकसान भी हो जाए ज़्यादा भागने के चक्कर में, जिसको जंक माइल्स भी बोला जाता है कुछ बुक्स में। जंक मतलब कबाड़, तो इसका मतलब आप भाग तो रहे हैं लेकिन वो कबाड़ में जा रहा है, उससे आपको बेनिफिट नहीं हो रहा, हेल्थ का नुकसान हो रहा है। तो जो इंटरवल ट्रेनिंग रन है वो यूजली पाँच किलोमीटर का होता है। और इंटरवल ट्रेनिंग का मतलब है कि आप हर किलोमीटर को एक ही स्पीड से भागेंगे, बट इंटरवल नाम है तो दो किलोमीटर्स के बीच में डेढ़ मिनट से लेके दो मिनट का गैप होगा। इसको डिटेल में समझने के लिए एक बाकायदा डेडिकेटेड वीडियो है जिसे आप देख सकते हैं। उसके बाद एरोबिक रन होगा। एरोबिक रन का मतलब है आप उस कैपेसिटी में भागेंगे जितना आप सांस लेते हैं, जितनी ऑक्सीजन आपको मिल रही है उसी को आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसका डिस्टेंस लगभग आठ से बारह किलोमीटर तक हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए क्योंकि आपका हार्ट रेट भी उस टाइम जो है लगभग वन फोर्टी, वन सिक्सटी के बीच में होगा, जो आपकी एज के हिसाब से वेरी हो सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं Long Run की। Long Run वो रन है जिसमें आप बहुत लंबा भागेंगे, जो कि पंद्रह किलोमीटर से लेके पैंतीस किलोमीटर तक हो सकता है अगर आप फुल मैराथन की तैयारी कर रहे हैं, और अगर आप अल्ट्रा मैराथन की तैयारी कर रहे हैं फिर वो कितना भी हो सकता है, डिपेंड करता है आपकी कैपेसिटी पे। तो बेसिकली हफ्ते में तीन दिन तो हमें भागना ही है, और अगर हम क्रॉस ट्रेनिंग नहीं कर रहे हैं तो हमें पाँच दिन भागना पड़ेगा। तो भागने का तरीका वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे दाल तो ढाबे में भी मिलती है, फाइव स्टार में भी मिलती है, कीमत बहुत फ़र्क होती है कि वो कैसे प्रेजेंट की जाती है। That is that really matters a lot in real life also, कि खाना आपको कोई ऐसे दे देता है या प्लेट में सजा के देता है। तो आपने माइल्स पे ध्यान नहीं देना है, आपने ध्यान देना है कि उन माइल्स को आपने किस तरह से भागा, और उससे आपकी कैपेसिटी भी इम्प्रूव होगी। इंटरवल ट्रेनिंग जो है वो बहुत ही अच्छा तरीका है अपनी पेस को बढ़ाने का, जो स्पीड के दीवाने हैं अगर वो गलत तरीके से लगातार भागते रहेंगे तो उनको फ़ायदा होने के बजाय नुकसान हो जाएगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आपको इस तरह के वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने रनिंग फ्रेंड्स के साथ, और कमेंट बिलो कर सकते हैं अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं या किसी टॉपिक के बारे में और जानना चाहते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को हिट कर सकते हैं ताकि हमारे अपलोड करते ही आपको वीडियोज़ मिल जाए।